Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Now I am become death the destroyer of worlds. 16 जुलाई सन 1945 जब दुनिया में पहले nuclear bomb को डेटोनेट किया गया, उस दृश्य को देखने के बाद nuclear bomb बनाने वाले scientist J dot Robert Oppenheimer ने भगवत गीता की कुछ लाइंस को याद करते हुए कहा था, Now I am become death the destroyer of worlds. Nuclear bombs के ढेर पर बैठी हुई दुनिया के लिए एक बुरी खबर है। दुनिया के परमाणु हथियारों पर नज़र रखने वाली Stockholm International Peace Research Institute यानी SIPRI एक ईयरली रिपोर्ट पब्लिश करती है। उस रिपोर्ट के मुताबिक 1990 के दशक के बाद पहली बार दुनिया भर में परमाणु हथियारों की संख्या में कमी आना रुक गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि nuclear weapon count nuclear weapon country न केवल अपने परमाणु हथियारों को ज़्यादा घातक बना रहे हैं, बल्कि उनकी संख्या भी बढ़ा रहे हैं। Hello friends and welcome to an editorial. आज हम बात करेंगे SIPRI की 2020 वाली रिपोर्ट की, 2021 वाली रिपोर्ट की, सॉरी। लेकिन सबसे पहले आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। Stockholm International Peace Research Institute यानी SIPRI स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम में एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है जो 1966 में बनाया गया था। SIPRI हर साल एक Yearbook पब्लिश करता है जिसमें लास्ट ईयर हुए सारी दुनिया के आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट्स, मिलिट्री एक्सपेंडिचर्स यानी कौन कौन सा देश कितनी कितने हथियार खरीदता है या मिलिट्री टेक्नोलॉजी में कितना इन्वेस्ट करता है अपने आप डेवलप करने के लिए या फिर कहीं बाहर से टेक्नोलॉजी खरीदने के लिए। तो और उसके साथ ही साथ कहाँ सीज फायर हुआ, कहाँ आर्म्स कंट्रोल हुए, तो इन सभी एस्पेक्ट्स का डेटा कलेक्ट करके उन्हें एनालाइज करके और अपनी अपनी कुछ रिकमेंडेशंस के साथ एक रिपोर्ट पब्लिश करता है। SIPRI के अनुसार 2021 में सभी Nuclear कंट्रीज जैसे America, रूस, Britain, France, China, India, Pakistan, Israel और नॉर्थ कोरिया, इन सभी के पास 13,080 nuclear bomb हैं, जबकि पिछले साल यानी 2020 में ये नंबर 13,400 था। अब ध्यान से देखो, 2020 में 13,400 न्यूक्लियर बॉम्ब्स और जो कि 2021 में हो गए 13,080, यानी 320 न्यूक्लियर बॉम्ब्स कम हो गए। लेकिन SIPRI ने 2021 की रिपोर्ट में कहा है कि दुनिया में total number of nuclear bombs में कमी आई, but ready to use nuclear bombs ready to use nuclear bombs के नंबर्स में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है।
अब आप सोचोगे कि nuclear bomb और ready to use nuclear bomb ये दोनों अलग अलग होते हैं क्या? तो आंसर है बिल्कुल नहीं। बस ऐसा होता है कि जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो सभी न्यूक्लियर बॉम्ब्स को न्यूक्लियर बॉम्ब्स को मिलिट्री को नहीं प्रोवाइड कराती। कुछ ही कुछ ही कुछ ही बॉम्ब्स होते हैं जो मिलिट्री को दिए जाते हैं, जिन्हें मिलिट्री अपने अकॉर्डिंग अपने या तो किसी एयर बेस पर या अपने नेवल बेस पर, सबमरीन्स पर, जहां मिलिट्री को सूट करता है वो अपने न्यूक्लियर बॉम्ब्स को डिप्लॉय करते हैं। तो जितने भी डिप्लॉयड nuclear bomb होते हैं उन्हीं को कहते हैं एक्टिव या या फिर ready to use nuclear bomb. अब SIPRI की रिपोर्ट माने तो सेना के पास सेना के पास तैनात परमाणु हथियारों की संख्या बढ़ चुकी है। 2020 में 3720 परमाणु बम तैनात थे, वहीं 2021 में 3825 परमाणु हथियारों की हथ, परमाणु हथियार कभी भी हमला करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तो बिल्कुल अलर्ट पर रखे गए nuclear वेपन्स में 2000 न्यूक्लियर बम तो केवल रूस और China के पास ही हैं। तो total number of nuclear weapons में 320 बॉम्ब्स की कमी आई है, लेकिन ये पोस्टेड या डिप्लॉयड nuclear bomb 105 bomb बढ़ चुके हैं, यानी रेडी टू यूज बॉम्ब्स बढ़ चुके हैं, टोटल नंबर ऑफ बॉम्ब्स कम हो गए हैं। अब बात करते हैं Pakistan और China की। दुनिया पर दुनिया पर राज करने का सपना देख रहे चीन ने न्यूक्लियर बॉम्ब्स को तेजी से बिल्ड करना स्टार्ट कर दिया। पिछले साल में पिछले साल के कंपैरिजन में इस साल China ने 30 नए न्यूक्लियर बम बनाए, चीन bomb बनाए, और अब China के total number of nuclear weapons बढ़कर 350 हो गए हैं। जबकि कंगाली की हालत से गुजर रहा Pakistan अपना सारा का सारा पैसा, अपना पैसा भी और China से लिया हुआ पैसा, America से लिया हुआ पैसा, दूसरे देशों से उधार लिया हुआ पैसा, वो सारा का सारा पैसा nuclear वेपन्स में लगा रहा है। ना हेल्थ स्ट्रक्चर है, ना एजुकेशन सेक्टर में पैसा लगा रहा है। चलो उनका अपना देश है। तो China ने, Pakistan ने भी पिछले एक साल में पांच नए nuclear weapon बनाए और इसी के साथ total number of nuclear weapons की जो उनकी टैली है वो पहुंच जाती है 165 पर। तो अब आप सोचोगे कि हम क्या कर रहे हैं, हम चुपचाप बिल्कुल हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं। ऐसा नहीं है। India भी अपने दुश्मनों से निपटने के लिए एकदम से कमर कस कमर कस के बैठा है। भारत ने भी पिछले साल अपने हथियारों के जखीरे में बढ़ोतरी की, जिसके जिसके तहत भारत ने छह नए परमाणु हथियार बनाए। भारत के पास कुल परमाणु हथियारों की संख्या बढ़कर एक सौ छप्पन हो चुकी है। Pakistan से थोड़ी कम है, लेकिन हमारे पास मिसाइल्स की रेंज जो है वो Pakistan से बहुत ज़्यादा है। Pakistan उन हथियार का करेगा क्या, घर में रखा बैठेगा, घर में रखे रखेगा, मिसाइल्स तो है नहीं उसके पास। चलो अगर <laughs> उधर हम बात करें गोलू मोलू की, नॉर्थ कोरिया की, तो गोलू मोलू ने भी पिछले साल पिछले साल में दस नए परमाणु बम बनाए हैं और अब उसके पास लगभग 40 से 50 परमाणु बम होने की आशंका है SIPRI के हिसाब से। तो ये America के लिए सरदर्द बना हुआ है।
तो दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो आप प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को रिकमेंड करें। Thank you.